Hi everyone, my name is Shivansh Bhasin, welcome back to this channel. So guys, आज के मार्केट पर अगर हम लोग डिस्कस करें तो Nifty ने अपने एग्जैक्टली उसी रेंज से हमें एक अच्छी खासी मोमेंटम ऑन हायर साइड दिखाई। आफ्टर that एक प्रॉफिट बुकिंग आई बट वो स्टेबल रही। बैंक Nifty में हम लोगों ने जो लेवल्स डिसाइड करे थे that is कि वो थोड़ा सा अगर नीचे आता है और 49,000 के आसपास आता है तो हमें एक बाइंग अपॉर्चुनिटी मिल सकती है। अदरवाइज अगर वो नीचे आता है तो हमें शॉर्ट पोजीशन कोई भी नहीं बनानी है। सो बैंक Nifty भी एक रेंज बाउंड सेशन के अंदर रही, ऊपर नीचे ऊपर नीचे रही। तो ऑप्शन बाइंग अगर आप करते हो तो उसमें आपको ज़्यादातर प्रॉफिट नहीं हो पाता, बट अभी भी लेवल्स सस्टेन्ड है। अगर जैसे वो उस लेवल को टेस्ट करता है हमें एक मोमेंटम देखने को मिल सकती है। इसके अलावा थ्री Stocks I think मैंने आपको दिए थे, H S F H F C L वो I think three percent के आसपास मूव करा है। इसके अलावा दो Stocks मैंने और दिए थे, वो दो Stocks वो मूव नहीं करे हैं, बट अभी भी बाय ऑन डिप्स की सलाह है, because मैं एज अ स्विंग ट्रेडिंग आप लोगों को दे रहा हूँ तो उसमें मोमेंटम अभी भी बाकी है। तो I personally think ये बड़े लेवल्स दिखा सकता है अगर आप पेशेंसली वेट करेंगे एंड इन कंपनीज के अंदर कुछ अच्छा हो रहा है, बाय ऑन डिप्स डेफिनेटली हमें देखने को मिला और ना डेली टाइम फ्रेम हर टाइम पे, तो एक अच्छा मोमेंटम वो कैप्चर जरूर कर सकते हैं। अगर उन पे आप लोगों ने ले रखा है और कोई भी डाउट आ रहा है तो आप मेरे से नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ लेना, मैं आपको बता दूंगा कि क्या एक्सपेक्टेड मूव लग सकता है कि जा सकता है एंड क्या स्टॉप लॉस आप मेंटेन करके रख सकते हो जिसकी वजह से आप अपने रिस्क को मिनिमाइज कर लो। ठीक है, आज की बात करते हैं कि कल के ट्रेडिंग सेशन में हम लोगों को क्या मूव देखने को मिल सकता है एंड कैसे प्लानिंग करनी है। चलते हैं अपने ट्रेडिंग सेटअप की तरफ। सो गाइस, हम लोग अपने ट्रेडिंग सेटअप पे आ चुके हैं। सबसे पहले Nifty को स्टडी करते हैं। सो, कल की डिस्कशन पे हम लोगों ने यही बात छोड़ी थी कि एग्जैक्टली ये जो पर्टिकुलर रेंज आप देख रहे हैं, इस रेंज से Nifty डेफिनेटली एक बाउंस बैक दे सकता है। अगर बाउंस बैक देता है और ये पर्टिकुलर जो आप रेजिस्टेंस देख रहे हैं जहां पर एक triple top type of scenario बना है, अगर इसका ब्रेकआउट होता है तो एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न का भी ब्रेकआउट हो सकता है, जिससे हम लोग इस पर्टिकुलर ट्रेंड लाइन जो कि आप देख सकते हैं रेजिस्टेंस की ट्रेंड लाइन है एंड सारे रेजिस्टेंस को कनेक्ट करते हुए आ रही है हाइस को, यहाँ तक पॉसिबिलिटी है Nifty को टेस्ट करने के लिए। ठीक है, सो अब देखते हैं कि 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे हुआ क्या। हम लोगों ने लास्ट पे ही एक अच्छी खासी मोमेंटम देखी, थोड़ा सा गैप डाउन 15-20 रुपए का गैप डाउन था, उसके बाद एक अच्छी मोमेंटम के साथ स्टार्टिंग हुई एंड ऑलमोस्ट 22,580 से इसने हाई मारा 22,700 का, ऑलमोस्ट 120 पॉइंट्स ऊपर गया एंड आफ्टर that वो एक रेंज के अंदर कंसोलिडेट करने लग गया। अब ये जो कंसोलिडेट करने लग गया, I personally think कि 22,650 के आसपास अभी भी ट्रेड कर रहा है। अगर ये कल दोबारा नीचे आता है, मोस्ट प्रोबेबली मुझे लग रहा है कि ऑन स्टार्टिंग बेसिस ये नीचे आ सकता है। अगर ये नीचे आता है, रीजन भी बताऊंगा क्यों आ सकता है। अगर ये नीचे आता है तो इस रेंज पे दोबारा मिलता है तो एक री एंट्री की अपॉर्चुनिटी हम लोगों को देखने को दोबारा मिल सकती है। ठीक है, मैं एक रेंज और आप लोगों के सामने बना देता हूं यहाँ पे, let me just show you.
ठीक है, इस रेंज के आसपास भी आता है 22,600 से लेके 22,560 के आसपास, इस रेंज पे आपको मिलता है। You can start accumulating Nifty and I think वहां से एक अच्छा बाउंस बैक ये दे सकता है। तो ये जी जरूर चेक करिएगा, but everything depends not on the technical but on the factors की क्या क्या फैक्टर्स उस समय मार्केट के अंदर है एंड उसके बेसिस पर हमें ट्रेड लेना चाहिए। सो मेक श्योर जब तक आपको यहाँ पर पॉसिबल सेटअप नहीं दिखता आप यहाँ पर बाइंग की अपॉर्चुनिटी नहीं ले सकते, ठीक है। मैं गलत भी हो सकता हूँ, मैं सही भी हो सकता हूँ, जो मेरे को चार्ट्स पे दिख रहा है I am just explaining that to you. Otherwise अगर मुझे पता ही होता हंड्रेड परसेंट श्योर तो मैं करोड़पति बन चुका होता अभी तक, ठीक है। सो इट्स नॉट दैट कि मुझे सारी चीजें पता है, but I am just explaining you the way chart is showing me. और यहाँ पर क्लियर वे पे जो अभी तक मुझे समझ में आ रहा है वो यही है कि यहाँ पर मल्टीपल आप देख रहे हो सपोर्ट्स देखने को मिल रहे हैं, ठीक है, multiple rejections and multiple supports देखने को मिल रहे हैं। सो, और यहाँ पर आप देख सकते हैं on a shorter time frame एक double bottom type of scenario भी यहाँ पर देखने को मिला है, जब एक मोमेंटम आया और एक पुल बैक दिया, ठीक है। तो ये इस लेवल को भी इसके आसपास मल्टीपल स्टॉप लॉसेस होंगे ना लॉन्ग साइड के लिए। सो Nifty क्या कर सकता है, वो स्टॉप लॉसेस को कैप्चर करने आ सकता है और इस लेवल पे आके या इस लेवल को भी ब्रेक डाउन एक बार करके फिर एक मोमेंटम ऊपर की तरफ दिखा सकता है। सो मेक श्योर आप इस रेंज और इसके आसपास आपको कहीं पर भी एक पॉसिबल रिवर्सल दिखता है, आप एक बाइंग सेटअप ले सकते हैं, ठीक है, एक कम स्टॉप लॉस के साथ बट एक बाइंग सेटअप ले सकते हैं। बट अगर वो फेल होता है तो आपको दोबारा री एंट्री करने की जरूरत नहीं है और शॉर्ट पोजीशन बनाने की भी जरूरत नहीं है, बिकॉज अभी हम लोग जो सेटअप देख रहे हैं वो बाइंग के लिए सूटेबल है। लाइव मार्केट के अंदर कुछ ऐसा सिनेरियो चेंज हो जाए कि शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी दिख रही होगी तो टेलीग्राम के अंदर सजेस्ट कर दिया जाएगा, अदरवाइज हम लोग लॉन्ग की तरफ ही रहेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं एक बार बैंक Nifty की। और ना bank Nifty one hour time frame open कर लेता हूं मैं। और ना bank Nifty one hour time frame पे आप यहां पर देख सकते हैं कि किस तरीके से अपॉर्चुनिटी देखने को मिली। ये पर्टिकुलर कैंडल की क्लोजिंग थी, अगेन एक मोमेंटम आया, मोमेंटम आने के बाद बैंक Nifty ने उस पूरी मोमेंटम को स्लो डाउन कर दिया, वही कैंडल दोबारा नीचे आ गई एंड पूरे टाइम मार्केट के अंदर कम से कम पांच घंटे एक छोटा सा टाइट रेंज बन के रह गया। आप ये कैंडल्स को चेक कर सकते हैं। सो मोस्ट प्रोबेबली क्या हो सकता है, ठीक है, जब भी कुछ इस तरीके का सिनेरियो बनता है ना गाइस, तो अगर शुरुआत में एक बड़ी कैंडल बनती है जिस तरफ भी, उसके ऑपोजिट जाने के चांसेस एक्सट्रीमली ज्यादा हो जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर कल यहां से हम देखते हैं कि एक बियरिश कैंडल बनना स्टार्ट होती है तो मोस्ट प्रोबेबली लोगों को लगेगा एक टाइट रेंज थी, एक बियरिश कैंडल बनी है, let's take a very good short position. But क्या होगा, आने वाले एक से दूसरी कैंडल के अंदर वही कैंडल को रिकवरी करती जाएगी और मार्केट एक अगेंस्ट द ट्रेंड चली जाएगी, सॉरी अगेंस्ट द कैंडल वो ऊपर की तरफ मूव करना स्टार्ट कर सकती है।
सो मेक श्योर अगर कल यहाँ से मार्केट एक फॉल करना स्टार्ट करती है, क्योंकि हम चाहते हैं Nifty के अंदर भी ऑलमोस्ट 50 टू 60 टू 70 पॉइंट्स की एक फॉल आ जाना स्टार्टिंग बेसिस पे, और अगर बैंक Nifty के अंदर भी आती है तो जो कल हम लोगों ने रेंज डिसाइड करा था ये पर्टिकुलर रेंज, और बैंक Nifty इस रेंज को भी टेस्ट कर देता है और Nifty उस रेंज को भी टेस्ट कर देता है जो हम लोगों ने अभी बात करी है, तो एक अच्छा साइन हो सकता है कि यहाँ से दोनों एक साथ पॉसिबल रिवर्सल दिखा सकते हैं और एक अच्छी मोमेंटम कैप्चर ऑन हो सकता है। ठीक है, तो मेक श्योर करना अगर कल बैंक Nifty भी गिरना स्टार्ट करता है, Nifty भी गिरना स्टार्ट करता है, तो आपको दोनों को साइड बाय साइड चार्ट्स पर रखना है और देखना है कि दोनों इस पॉसिबल लेवल से ही रिवर्सल कर रहे हैं या कोई ऐसा चार्ट पैटर्न बन रहा है या कैंडल स्टिक पैटर्न बन रहा है जिसकी वजह से हम लोगों को एक रिवर्सल देखने को मिल सकता है। वो होगा एक बेस्ट अपॉर्चुनिटी दोनों इंडेक्स पे लॉन्ग जाने का। ठीक है, अगर कल हम देखते हैं एक बियरिश कैंडल बनती है और वहां पर एक नेक्स्ट कैंडल उसको इनगल्फ कर देती है या एक बुलिश पियर्सिंग कैंडल भी बना देती है, तो भी हम लोग मान के चल सकते हैं कि एक बुलिश मोमेंटम ऊपर की तरफ कैरी ऑन हो सकता है। मोस्ट प्रोबेबली वो कल ना हो, बट नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के अंदर वो कैरी ऑन हो सकता है। तो ये चीज जरूर याद रखिएगा। अगर क्या होता है कि अगर कल फॉर एग्जांपल एक बुलिश कैंडल ऊपर की तरफ दिखा देता है तो वहां पर भी हम लोगों को पहले पेशेंसली वेट करना पड़ेगा, हम लोग अर्ली एंट्री नहीं लेंगे क्योंकि बैंक Nifty पे हम लोग इस लेवल के आएगा तभी एंट्री लेंगे, अदरवाइज नहीं लेंगे। बट हम Nifty पे बाइंग ले सकते हैं because Nifty already उस लेवल को टेस्ट करके ऊपर जा चुका है। ठीक है, अगर बैंक Nifty ने इसको टेस्ट नहीं करा तो हमारे लिए Nifty बाइंग अपॉर्चुनिटी है। अगर इसको टेस्ट करा और एक बियरिश कैंडल के साथ एक रिवर्सल देने वाला हो तो हमारे लिए एक दोनों कैंडिडेट बन सकते हैं लॉन्ग के लिए। ठीक है, I hope आप लोगों को ये एनालिसिस समझ में आ गई होगी। अब बात कर लेते हैं कुछ स्टॉक्स की। तो सबसे पहला स्टॉक जो मैं लेकर आया हूं that is Sarla performance. इस पे let me open a weekly time frame for you. First of all on a weekly time frame आप यहां पर क्लियरली चेक कर सकते हैं। Let me just remove this. A very good a very good head and shoulder pattern यहां पर हम लोगों को देखने को मिल रहा है। एंड ऑलमोस्ट 2016 से जाके इसने एक head and shoulder pattern create करा हुआ है। A very good rounding bottom, a very good sustainability इसने यहाँ पर दिखाई है। एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न यहाँ पर भी बना था after a very good breakout, retest and एक मोमेंटम कैरी ऑन चल रहा है इसके अंदर। ठीक है, सो I personally think कि ये स्टॉक अब एक ब्रेकआउट देने की तैयारी कर रहा है एंड अगर ये ब्रेकआउट आता है तो हमें एक अच्छे लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। ऑलमोस्ट 69 रुपीज पे ट्रेड कर रहा है, आप ऑन सेफ्टी साइड 70 के ऊपर भी लॉन्ग जा सकते हैं। एंड I personally think ये 90 रुपीज, 85 90 या ऑल टाइम हाई जो इसका है 90.85 रुपीज का, वो इजीली ये पर्टिकुलर स्टॉक दिखा सकता है। तो आप इस स्टॉक को एज अ वॉच लिस्ट में जरूर रख के चल सकते हैं। ये एक परफॉर्मेंस स्टॉक है और अभी मुझे लगता है कि अच्छा स्टॉक दिखा सकता है। मैं इसका फंडामेंटल स्टडी नहीं कर रहा तो मैं उसके बेसिस पे नहीं जाऊंगा, स्टॉक अच्छा है बुरा है, बट मैंने बस ये चीज देखी है कि मार्च के महीने में शेयर होल्डिंग में प्रमोटर्स ने इस पे थोड़ी सी स्टेक इंक्रीज करी है और डीआईआई ने थोड़ी सी स्टेक इंक्रीज करी है ओपन मार्केट के अंदर, which is a good sign. So I think एक मोमेंटम ये पर्टिकुलर स्टॉक दे सकता है, लॉन्ग टर्म के लिए रखे ना रखे, बट एक मोमेंटम स्टॉक के लिए कुछ परसेंटेज गेन के लिए स्टॉक सूटेबल स्टॉक बन सकता है आफ्टर अ ब्रेकआउट। तो अब बात करते हैं हमने सेकंड स्टॉक की। और second stock is LUPIN. So LUPIN के अंदर अगर हम लोग स्टडी करेंगे तो मैं एक लाइन ड्रॉ करना चाहूंगा आप लोगों के लिए, ठीक है। ये पर्टिकुलर लाइन अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट ये भी सितंबर 2016 के बाद से एक बहुत बड़ा डाउनफॉल हम लोगों को देखने को मिला। एक मोमेंटम आती थी, आफ्टर that again एक फॉल आता था, बट इसी बॉटम से रिकवरी करते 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 स्टॉक ऑलमोस्ट 600 से 1600 तक पहुंच चुका है, ऑलमोस्ट ट्रिपल होने के कगार में है। एंड इसने बहुत टाइम बाद जाके इसका पर्टिकुलर एक ब्रेकआउट दिया। आफ्टर अ ब्रेकआउट आप स्टॉक को अगर आराम से चेक करेंगे ना तो जिस टाइम से इसने एक मोमेंटम देना स्टार्ट करा है, ये एक ही रेंज के अंदर, एक ही जोन के अंदर कभी भी स्टॉक ने कंसोलिडेट नहीं करा। आप यहां चेक करेंगे कंसोलिडेशन होना higher highs and higher lows formation पे था, बट इस लेवल पे कभी भी कंसोलिडेशन नहीं था। सो I personally think कि अगर अब इसका जो है ब्रेकआउट देता है, एक bullish flag and pole pattern है, अगर इसका ब्रेकआउट देता है तो एक बड़ी मोमेंटम ये कैप्चर कर सकता है और यहां से ऑलमोस्ट 80 टू 100 पॉइंट्स की रैली भी LUPIN आने वाले टाइम पे दे सकता है। एक बार मैं डेली टाइम फ्रेम पे भी दिखा देता हूं, आप यहां पर चेक कर सकते हैं। अब वेरी गुड सपोर्ट ये LUPIN यहां पर देखने को मिल रहा है, एक रेंज बाउंड सेशन के अंदर ये ट्रेंड कर रहा है। अगर ब्रेकआउट आता है तो एक बड़ी मोमेंटम LUPIN भी दे सकता है। See I am not sure कि वो कल आएगा या परसों भी ब्रेकआउट आ सकता है, but you can keep this as in your watch list. और अगर जब भी आता है तो आपके पास वॉच लिस्ट पे पर्टिकुलर स्टॉक रहेगा, आप एज एन अलर्ट भी लगा सकते हो ट्रेडिंग व्यू के अंदर कि इस लेवल का ब्रेकआउट होगा, then I can enter in this particular position. So आप देख सकते हो कि अगर ये 1660, 1670 के ऊपर निकलता है तो आप एक लॉन्ग पोजीशन डेफिनेटली बना सकते हो। अब बात करते हैं अपने थर्ड एंड लास्ट स्टॉक की, that is star cement. इसका भी वीकली टाइम फ्रेम ओपन कर लेते हैं and on a weekly time frame यहाँ पर एक बहुत अच्छे व्यू से हम लोगों को देखने को मिल रहा है। स्टॉक एक higher high and higher low formation के अंदर इजी वे पे ट्रेड कर रहा है, ठीक है। अब बहुत गुड मोमेंटम स्टॉक है ऑन अ, आप देख सकते हैं जुलाई 2022 से लगातार ऊपर जा रहा है और बहुत इजी वे पे ऊपर जा रहा है। अभी हमें इसके अंदर क्या चीज देखने को मिली, अब यहां देख सकते हैं after a very good pull back एक बुलिश कैंडल फॉर्म करी एंड इसने प्रीवियस स्विंग हाई का ब्रेकआउट दिया। After a very good breakout next three candles जो कि वीकली कैंडल्स है, यानी कि नेक्स्ट 20 दिन, 20 दिन लगातार आप यहां पर चेक कर सकते हैं, सॉरी पंद्रह पंद्रह ट्रेडिंग सेशंस आप मान के चलिए, लगातार 15 ट्रेडिंग सेशंस के अंदर इसने ऊपर जाने की कोशिश करी, बट ऊपर सेलर्स स्ट्रांग थे जिसकी वजह से वहां पर ऊपर जाने में ये कामयाब नहीं हुआ एंड इसने इसी रेंज के अंदर एक क्लोजिंग दी। अब क्या हुआ, फोर्थ वीक के अंदर, फोर्थ वीक के अंदर हम लोगों ने देखा एक बढ़िया सा बियरिश प्रेशर आया, एक बियरिश प्रेशर आया जिसकी वजह से ऑलमोस्ट ये 214 तक गया, इस रेंज का ब्रेकडाउन करा, बट वहां पर बायर्स और तेजी से एक्टिव हुए एंड उसके बाद उसने इसी लेवल पे क्लोजिंग दी। एंड नेक्स्ट हफ्ते हमें पता चलना था कि मार्केट ऊपर जाएगी या नीचे जाएगी, बियरिश स्ट्रॉन्ग है बुलिश स्ट्रॉन्ग है, बट हमें पता चला next to next week that is bullish are very strong. Stock एक लॉन्ग टर्म अप ट्रेंड के अंदर ऑलरेडी चल रहा है, आप देख सकते हैं इस रेंज का ब्रेकआउट दिया है, अभी 239 पे ट्रेड कर रहा है। अगर बाय चांस कल लगता है कल ये 3-4 रुपए गिर भी गया फॉर एग्जांपल, तो भी आप इस पे एक बाइंग अपॉर्चुनिटी बना सकते हैं। ये स्टॉक अभी जब तक ऑल टाइम हाई पे ट्रेड कर रहा है, जब तक ऊपर जा रहा है, आप इस पर अपनी पोजीशंस को होल्ड करके रख सकते हैं और बाय ऑन डिप्स की सलाह बना सकते हैं। आप देख सकते हैं कोई भी गवर्नमेंट आएगी, मेक इन इंडिया, इंफ्रास्ट्रक्चर, एक घर बनाना, रोड बनाने के लिए भी आप लोगों को सबसे ज्यादा सीमेंट लगता है। आप एक मान के चलेगा कि जिस तरीके से ये जो सीमेंट है वो इतना प्रोड्यूस भी नहीं हो पाता इंडिया के अंदर, मैन्युफैक्चर भी नहीं हो पाता जितना यूटिलाइज होता है, क्योंकि हम लोग एक्सपोर्ट भी करते हैं ज़्यादातर ज़्यादा। तो ये चीज़ याद रखिएगा, जिस तरीके से कैपेसिटीज ये लोग बढ़ाते रहेंगे आने वाले टाइम के अंदर, यहाँ पर और ज़्यादा मोमेंटम सीमेंट स्टॉक्स के अंदर हमें देखने को मिल सकती है। सो ये अभी अच्छे प्राइस पे मिल रहा है, you can definitely buy this particular stock. So I think that's it for today guys. कल फ्राइडे है आई थिंक, uh, कल मैं कोई भी वीडियो नहीं डालूंगा बिकॉज सैटरडे को मार्केट ऑफ होगी। सैटरडे को आई विल डेफिनेटली ट्राई मैं 200% कि मैं एक डेडिकेटेड स्टॉक वीडियो लेकर आऊं जिसमें मैं आपको फंडामेंटल प्लस टेक्निकल बताऊं कि किस तरीके से ट्रेड करना है एंड कौन सा स्टॉक आप लोगों को अच्छा रिटर्न होना लॉन्ग टर्म पीरियड दे सकता है। एंड संडे को डेफिनेटली हमारी मंडे के लिए वीडियो जरूर आएगी। सो आई होप आप लोगों को समझ में आया। जो भी नए लोग देख रहे हैं, जिन्होंने भी सब्सक्राइब नहीं करा, प्लीज़, uh, सब्सक्राइब कर दीजिए कि मैं 1 लाख सब्सक्राइबर्स भी क्रॉस कर पाऊँ। And, uh, definitely like this video and do let me know in the comment section आप लोगों ने कल जो 3 स्टॉक्स मैंने आपको रिकमेंड करे थे, क्या आप लोगों ने उसे बाय करा भी है या नहीं करा, या आप लोग पेशेंसली वेट कर रहे हैं। तो जो भी हो आप मुझे अपडेट दे देना, I will definitely, uh, reply on your, your comment section और मैं आपको बता दूंगा। Have a very good day guys, bye bye.